हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी के साथ hari dana methi की एक रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि हम हर साल हर सर्दियों में बनाया करते हैं और बहुत ही इजी तरीके से आपको बनाना बताऊंगी। सर्दियों में ये hari methi दाने बहुत ही अच्छे लगते हैं और खाने में मीठे से लगते हैं, कड़वे नहीं लगते हैं। हम लोग इनकी फलियों में से निकाल कर इनको वैसे ही कच्चा ही खा लेते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आज मैं बना रही हूँ aalu methi ki sabji. चलिए इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए कुछ लहसुन की कलियाँ, हरी मिर्च, प्याज और टमाटर। अगर आपको अदरक भी पसंद है तो आप इसमें अदरक भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच से दस कलियाँ लहसुन की ले ली है और साथ ही इसमें प्याज, हरी मिर्च काट कर डाल दिया है। अब हमें इसे बारीक कूट लेना है। अब हमें यहाँ पर टमाटर को ग्रेट कर लेना है। टमाटर पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालिए। मैं यहाँ पर इस तरह से ग्रेट करके ले रही हूँ ताकि इसके छिलके मुंह में नहीं आए। आप चाहे तो ग्रेवी बनाकर भी ले सकते हैं, लेकिन इससे बहुत ही जल्दी ग्रेवी बन जाती है और साथ ही इसका छिलका भी अलग से निकल जाता है। तो ये बहुत ही मेरे को सिंपल लगता है ये तरीका टमाटर डालने का। किसी भी सब्जी में आप इस तरह से प्यूरी बनाकर डाल सकते हैं। यहाँ पर अब मैंने मीडियम साइज़ के दो आलू ले लिए हैं, जिनको कि मैंने अच्छे से वॉश करके और उनके छिलके निकाल दिए, क्योंकि अभी नए आलू आते हैं तो उनको ज़्यादा छीलना नहीं पड़ता है, बस हल्का सा चाकू घुमा देते हैं ऊपर तो उनका छिलका निकल जाता है। अब मैं यहाँ पर इनको मीडियम साइज़ में कट करूँगी। आप अपने मनपसंद आकार में काट सकते हैं और आप आलू की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने मेंबर के अकॉर्डिंग। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के दो आलू लेकर कट कर लिए थे। अब चढ़ा देते हैं कढ़ाई और अब उसके अंदर हम डालेंगे ऑयल। ऑयल आप अपने मनपसंद का कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर मूंगफली का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। ऑयल को हमें अच्छी तरह से गर्म होने देना है। जैसे ही ऑयल गर्म होता है इसमें एक लौंग, तीन से चार काली मिर्च और उसमें राई डाल देंगे। साथ ही उसमें जीरा डालेंगे और हींग का तड़का लगा देंगे। इन सभी को हमें अच्छे से चटकने देना है। जैसे ही राई जीरा चटकता है उसके अंदर हमें लहसुन, हरी मिर्च और प्याज का पेस्ट डाल देना है। इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने देना है गोल्डन ब्राउन होने तक। अब इसके अंदर हम ऐड कर लेंगे टमाटर की प्यूरी। तो यहाँ पर मैंने टमाटर की प्यूरी ऐड कर ली है और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक मिनट तक इसे हम इसी तरह चलाते हुए पकाएंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हमारे घर के बेसिक मसाले। लाल मिर्च डाल दी है, धनिया पाउडर, हल्दी, नमक और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा मसाला। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा सब्जी में।
मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब इन्हें पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक कि तेल सेपरेट नहीं हो जाए मसालों से। यहाँ देखिए एकदम से तेल सेपरेट हो गया है और मसाला पक गया है। तो अब बारी आ जाती है इसके अंदर आलू डालने की। तो यह यहाँ पर मैंने इसमें पहले थोड़ा सा पानी डाला है और उसके बाद में मैं यहाँ पर आलू ऐड कर लूँगी। और इसके साथ ही यहाँ पर हम इसमें मेथी भी ऐड कर लेंगे। आप इस सब्ज़ी को कुकर में भी बना सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाती है, लेकिन कुकर में बनी हुई सब्ज़ी का टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है जितना कि हम इस तरह से खुली बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकाया। अब देख लेते हैं आलू पका है या नहीं पका है। तो यहाँ पर थोड़ा सा जैसे आलू पकने वाला होता है, इसके अंदर हम डालेंगे गर्म पानी। ठंडा पानी नहीं डालें, सब्ज़ी का टेस्ट बिगड़ जाता है। तो यहाँ पर गर्म पानी डालने के बाद इसको कुक होने के लिए रख देंगे एक से दो मिनट के लिए। सब्ज़ी यहाँ पर बनकर हो गई है रेडी और बहुत ही लजीज सब्ज़ी लग रही है। तो अब मैं इसे धनिया से गार्निश कर लूँगी और यहाँ पर मैंने धनिया को पहले ही कट करके रख लिया था, धोकर ही रखा हुआ है। आप भी इस तरह से रख सकते हैं, आपका टाइम सेव हो जाएगा। आप बनाए तब सब्ज़ी में पानी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मुझे इसी तरह की पसंद है तो मैंने ऐसे ही बनाई। साथ ही हमारी रोटी भी बन गई है। इस तरह गैस पर सिकने वाली ये फुल्का रोटी मैं बहुत ही कम बनाती हूँ। मुझे तवे पर बनी हुई रोटी ज़्यादा पसंद है, लेकिन कभी-कभी ऐसे भी बना लेते हैं। सब तरह की रोटी बन जाती है। चलिए तो हमारी रोटियाँ बनकर हो गई है तैयार और अब हम इसे जल्दी से सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी है आप मुझे कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए और साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री कृष्णा।